देश में तेज़ी से बढ़ रहे कोरोना के मामलों को देखते हुए भारतीय रेलवे ने 1 जुलाई से 12 अगस्त के बीच नियमित ट्रेनों के लिए बुक किए गए सभी टिकटों को रद्द करने का फैसला लिया है। रेलवे ने इसके लिए सर्कुलर भी जारी कर दिया है। इन खबरों को टीवी पर देखकर एवं समाचार पत्रों में पढ़कर लोगों के मन में कन्फ्यूज़न पैदा हो गया है। लोग भागे भागे आरक्षण कार्यालय आ जाते हैं, जहां उन्हें सही जानकारी देकर पुनः वापस भेजा जाता है। इस वीडियो में उन सभी बिंदुओं पर चर्चा करेंगे जिनके कारण लोगों के मन में कन्फ्यूज़न पैदा हो गया है। इसके लिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। पहला कन्फ्यूज़न, क्या सभी यात्री ट्रेनें रद्द हो गई हैं? इसका जवाब है नहीं। लॉकडाउन से पहले जितनी भी ट्रेनें चलती थी उन सभी ट्रेनों का संचालन फिलहाल पूरी तरह से बंद है। केवल स्पेशल ट्रेन जो 12 मई और 1 जून से चल रही है वो फिलहाल चलती रहेगी। यदि आपने इस स्पेशल ट्रेन में टिकट बुक किया है तो चिंता करने की बात नहीं है। स्पेशल ट्रेनों को ट्रेन के नंबर से भी जाना जा सकता है। इस ट्रेन का नंबर ज़ीरो से प्रारंभ होता है। जैसे आश्रम एक्सप्रेस ट्रेन का number zero two nine one five तथा ब्रह्मपुत्र मेल का number zero five nine five six है। दूसरा कन्फ्यूज़न टिकट को कैंसिल कराने को लेकर है। टिकट दो तरह से बुक होता है, ऑनलाइन तथा रेलवे टिकट काउंटर से। ऑनलाइन टिकट अपने आप रद्द हो गया है, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जिस बैंक अकाउंट से आपने टिकट बुक करा रखा है उसी अकाउंट में पैसा आ जाएगा। अब रही टिकट विंडो से बुक किए गए टिकट की, तो इसके लिए टिकट रिजर्वेशन ऑफिस में जाकर पूरा रिफंड ले सकते हैं। रेलवे काउंटर से यदि आपने टिकट बुक किया है तो आपके पास 19 जुलाई तक का टिकट होगा, क्योंकि रेलवे काउंटर अंतिम बार 22 मार्च को खुला था, जिसके बाद 12 मई तक बंद कर दिया गया था। इस बीच ऑनलाइन टिकट बुकिंग तथा एडवांस रिजर्वेशन जारी था, जिसमें 12 अगस्त तक टिकट बुक हो गया था और लेकिन लॉकडाउन के कारण इसे भी बंद कर दिया गया था। इतनी बातों को बताने का निष्कर्ष यही है कि नियमित यात्री ट्रेनें 12 अगस्त तक बंद रहेगी और स्पेशल ट्रेन का परिचालन पहले की तरह जारी रहेगा और पैसेंजर की मांग के अनुसार स्पेशल ट्रेनों में इजाफा किया जाएगा। फिर भी आपके मन में कोई सवाल हो तो कमेंट कर पूछ सकते हैं। यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और यूट्यूब चैनल apnarail को Subscribe करें।